राजिस्थान में चुनावी सीजन है और किसी भी वक्त प्रदेश में आचार सहिंता लग सकती है ऐसे में नेता और विधायक आम जनता के बीच पैट बनानी के लिए कुछ भी कर गुजरने को तयार है ताकि जनता फिर से उने चुन कर विधान सबा भेजे अब आप इन तीनों तस्वीरों को देखिए कभी मोची, कभी सबजी वाला, तो कभी सफाई कर्मचारी इन तीनों तस्वीरों में दिख रहे ये शक्स एक ही है और उनका नाम है ओम प्रकाश हुडला जिनकी तरह-दरह की दस्वीरे आज कल सोशल मीडिया में वाइरल हो रही है वैसे तो हुडला जी दोसा के महवा सीट से विधायक है लेकिन अपने विकास कार्यों की वज़े से दूसरे कामों के लिए भी चर्चा में बनी रहते हैं दरसल 3 अक्टूबर को महवा से निर्दिले विधायक ओम प्रकाश हुडला उपजिला हॉस्पिटल बहुचे जहां हॉस्पिटल निरिक्षन के दोरान पबलिक टॉयलेट देखा तो भड़क उठे लेकिन कुछ ही देर बाद उन्होंने खुद ही ब्रश और हार्पिक हाथ में लिया और घुजगय सफाई करने और शौचाले की कमोट और टायल्स की सफाई कर डाली इसके बाद उन्होंने अस्पताल की करमचारियों को भी पावंद किया कि अस्पताल में गंदगी नहीं रहनी चाहिए हम सब लोग देशवासी भारत मारता के भीर सपूत हैं और भारत मारता की रक्षा करने के लिए प्रतेख भारतिये की जिम्मेदारी बनती है कि भारत रास्ट स्वच्च को निर्मल को यह मात्मा गांदी जी के जहनती के सवच्चता के लिए पकवाड़ा पुरा देश मना रहा है हमारी जिम्मेदारी बनती है हम सरकारी अस्पतालों को और साल जेने किस्तालों के सफाई करें अब विधायक जी की दूसरी तस्वीर देखिए गले में सब्जी की माला बहन कर विधायक जी 20 रुपए किलो टमाटर बेच रहे हैं सब्जी विधायक को सब्जी की दुकान पर देखकर वहां लोगों की फीड़े खट्टा हो गई और विधायक से सब्जी खरीदने वालों की लाइन लगने लगी फिर सब्जी बेचने के बाद विधायक होड़ा ने कहा कि सब्जी विक्रेता और गरीब आदनी अपने आपको अकेला न समझे उसके साथ इस्थानिये विधायक ओम्परकाश होड़ा खड़ा है वहीं विधायक जी की ये तीसरी दस्वीर दो अक्टूबर की है जब गांधी जैंती के अपसर पर वो मूची की दुकान पर पहुँच कर अपने समर्थकों के जूते पॉलिश करने लगे थे चुनाव से पहले विधायक ओम्परकाश होड़ा के इस अनुखे अंदास के चर्चा अब पूरे प्रदेश में है हाला कि चुनाव सरगर्मी में विधायक होड़ा की ये महनत कितनी रंग लाती है ये तो विधानसवा चुनाव के बाद ही बता चलेगा